कामे सुमिछ चरवर्मनी सिखाप दंस्मादियामी दुत धंगी, कुवयाख्या, वयाख्या, सुवयाख्या और प्रकास की भूत सारी परिभासा हैं अगर आप थोड़े भी पड़े हैं तो आपने देखा होगा कि जब प्रकास यानि जो लाइट और जो रोशनी होती है सुरू में बच्चे को कहते हैं कि जो चीज चमकीली हो और जो चीज किसी को प्रकासित करती हो प्रकास फैलाती हो प्रकास देती हो वो जो फैलाती है उसको प्रकास बोलते हैं उसको लाइट बोलते है यानि जो बला बला कर चमका जो आता है हमारे पास में जो फैलता है वो प्रकास है या मुझमत्ती जलाई जो फैलाती है रोशनी है वो प्रकास है सिर्फ प्रकास की इतनी definition सुरू में पहली दूसरी पांसमी छटी class को बताई जाती है कि जो element चमकता है वो जो फैकता है उसको प्रकास या light बोलते है जब हम थोड़े से बड़े हो जाते हैं तो प्रकास की यानि जो light है उसकी definition बदल जाती है फिर light की definition होती है कि जो किसी source से तरंगे आती है और जो state आती है state farward आती है और जो कहीं पलके परावर्दित होती है यानि reflect होती है और हमारी आँको तक पहुंसती है उस चीज़ को प्रकास कहते है यानि कि light कहते है यानि कि किरने आई किसी object पर पढ़ी है और वो object हमें दिखाई दे तो इसका मतलब वहाँ प्रकास पढ़ा है light पढ़ी है वो हमारी आँकों तक reflect होके आ गई है हमने वो देखा अगर कोई किरन पढ़े और हमें ना दिखाई दे तो इसका मतलब वो light नहीं है जब हम थोड़े से और बड़े होते हैं तो फिर बताते हैं कि जो light है वो heat waves है और उसमें higher energy होती है और वो heat ‑‑ हायर energy में आती है तो वो प्रकास पढ़ करती है यानि कि higher wave length की higher frequency की जो waves होती है उनको हम light बहुते हैं वो light है वो प्रकास की तरंग है यानि जैसे आग आपने जलाई तो आग अगर कम जलेगी तो गर्मी तो आएगी मगर लाइट नहीं आती है मगर अगर तेज आग जले तो वो जो गैस है वो इतनी तेज चलती है कि चमकने लगती है उससे जो पैदा होता है वो heat waves होती है और heat waves इतनी ज़्यादा होती है कि उससे light उत्पन हो जाती है जैसे अगर आप लोहे को अगर बहुत तेसे जलाएंगे तो red hot हो जाता है गरम हो जाता है तो वो अंधेरे में दिखाई देना सुरू हो जाता है कहते हैं कि इतना गरम है कि अब ये प्रिकास भी देने लगा है तो फुरी प्रिकास की light की definition परिभासा ये हो जाती है जब और थोड़े बड़ी class में जाते हैं तो कहते हैं कि जो photon का बंडल है यानि कि जो light है वो बहुत छोटे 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 आणूओं से फिर उनके परमानूओं से परमानूओं में जो कन हैं उनमें से जो एक कन है उसको जो एक एटम था जो पार्ट है उसको photon बोलते हैं तो photon के बहुत सारे बंडल होते हैं वो बंडल आते हैं वो बंडल चलते हैं तो photon जो होते हैं यानि कि लाइट इजे बंडल ऑफोटोन, यानि बंडल ऑफोटोन को लाइट बोलते हैं, प्रकास बोलते हैं, ये बता दिया, फिर और बड़े होते तो कहते हैं कि ये वो चीज़ है जो वैक्यूम में भी चलती है, यानि कि सूरज के बीच में, सन के बीच में, अर्थ के बी जो बिना किसी मीडियम के भी ट्रांफर होती है और भी आगे डेफिरिशन आती रहेंगी लायट की जब तो लायट को समझेंगे भगवान बुद्ध के धम की जो व्याख्या है अब उनी सुरू हो गई है बावा साब ने किताब दी भगवान बुद्ध और उनका धम पाली में मिल जाए किसी और भासन पूरी दुनिया में खूद चले है कुछ जो साहित है वो भगवान बुद्ध का ओरिजन नहीं है कुछ अर्थ कटाएं हैं और कुछ जो बाद में कहानिया लिखी गई हैं कहानिया हैं जो लोगों को समझाने के हिसाब से अपने हिसाब से लोगों ने उनकी व्याक्यां किया है कुछ मूल है मगर भगवान बुद्ध ने जो बताया था वो साफ का था कि जो भी आप देखोगे वो वहवारी ग्रूप से सही उतरना चाहिए जो आप पढ़ोगे या जो आप सुनोगे अगर वो वहवारी ग्रूप से मनुस्य के कल्यान के लिए सभी मनुस्य के कल्यान के लिए दुनिया में नहीं है तो वो बात ठीक नहीं है मेरी भी बात हो सकती है तो वो गलत हो सकती है अगर गलत कही होती तो ऐस समय के जो भिक्चू हैं उन्हें तो वहवार करके देखा था तो बता सकते थे ख़गवान आपकी इस बात गलत है तो उनकी सो में से सो बात हैं ठीक हैं अभिष किषिने उनके नाम पे गर बदल दी हैं, अपना नाम लगाके या उनका नाम लगा के तो गहवार से पता चल जाएगा। तो बहुत सारे वध्वार आपस में बाचित कर रहे हैं और बहुत साथ लोग सिखाने आगे हैं। अभी हजारों यूटूबर आएंगे जो आपको धम सिखाएंगे एक यूटूबर मैंने देखा था जो अभी धमचक पवतन पर कह रहा था कि महात्मा बुद्ध ने ऐसे ऐसे करके चमतकार इग्यार राप्ट किया अब वो अपने हिसाब से इंटेपिटिसन है उसकी क्योंकि अणकी भग्मान बुद्ध ने तो कभी अपने आपको महत्मा आत्मा कहा नहीं हो नाहीं कुछ चमतकार के चमतकार इनी बंद भंद है उसको अपना नाम बेचना है, टाई लगा के कोट लगा के आया है उसके पास में बहुत सारा इंतियाम है, बहुत सारे टीवी है और यूटूब पे भी वो लाखोरों पे देते हैं इस बात के कि उनकी वीडियो चले यूटूब पे या फेस्बूप पे आप अपनी वीडियो चलबा सकते हैं बेसे का आपका कैसा भी मटेल हो, आप एक लाख रूपया यूटूब को दीजिए आपकी दस क्रोट तक मार हो जाएगी, आपकी दस क्रोट तक लोगों तक पहुंच जाएगी और आप एक रूपया भी नहीं देंगे तो आपकी अप्रोच नहीं पहुंचेगी, यह उनका बिजनिस है तो इसका अच्छा क्या, इसका बुरा क्या तो जो व्याख्या, आख्या, सुवाख्या या कुवाख्या जो आने वाली हैं, जो इंटरप्टिशन आने वाले हैं, जो अनिलैसिस आने वाले हैं वो सब आप देखिए, वो सब अलग-अलग-अलग इस तरह के हैं जैसे प्रकास की जो तरंगे हैं या प्रकास की जो डेफिशन हैं वो अलग-अलग एज में, अलग-अलग एज में, अलग-अलग हैं ऐसे ही भगवान बुद्ध की जो इंटर्पेटिशन लो कर रहे हैं या जो भगवान बुद्ध का अनिलैसिस कर रहे हैं या जो उनका व्य जल्दी हो सके उतनी जल्दी विपस्ना कर ले S.N. गोइनका वाले कोर्सिस की अभी S.N. गोइनका जी है नहीं तो कई सेंट्रों में कुछ गरबर भी हो गई है जो उनके नियम है वो नियम नहीं माने जा रहे हैं एक सेंट्र मैंने ऐसा देखा था जहां उनके नियम तोड़े भी जा रहे हैं और भी हो सकता है तो आप थोड़ा साब्धाने रखें तूसरा उन्हें ने जो बताया है विपस्ना आप विपस्ना सीख क्या है विपस्ना सीखने के बाद भगवान बुद्ध ने अपने सारे के सारी परियत्ति यानि कि सारी जो बातें वो बताई है उन्होंने कहा है कि मैं कोई भी सब्द ऐसा नहीं बता रहा हूँ जो मैंने खुद अनुभव ना किया हूँ यानि उन्होंने जितना भी जो भी परियत्ति में बताया है वो पटी-पती करके बताया है यानि ये पहले explains किया है उसके बाद मनों ने वो सप्धान्त लिख कर बताया है तो confuse नहों बेसिटक लिए कोई कुछ भी बोले आप confuse नहों आप ये देखें कि ये जो बोल रहा है और बता रहा है इसके हिसाब से वो कैसा है दुनिया के हिसाब से कहता है और मनुस्य के हिसाब से कितना लाबकारी है बहुत सारी चीजें भगवान बुद्ध के त्रिपीटक में और भगवान बुद्ध की परियत्ती में और पटी-पत्ती में या उनकी सिद्धान्त में और उनकी प्रेक्टिस में लोगों ने बदलने की कुर्शिस की अगर भगवान बुद्ध ने कैई सूतर ऐसे दिये हैं जिससे वो नहीं बदल सकते जैसे एक उनका है कि अगर सभी मनुस्य के लिए कल्यान कारी ना हो तो वो बात सही नहीं है और ये सबसे सटिक लाज है सबसे सटिक चेक है सबसे सटिक आप इसको देख सकते हैं कि वो सब के लिए है या नहीं है सब का मतलब सारी दुनिया के मनुस्य के लिए अगर वो ऐसा नहीं है तो भगवान बुद्ध का नहीं है स्टेट फारवर्ड उसको रिजेक्ट कर सकते हैं दूसरी बात भगवान बुद कभी मैं और मेरे में नहीं उलचे वो तो मैं और मेरे से पूरी तरसे मुक्त हो चुके थे जब सारे आसब यानि सारे उनकी बुराईयां जा चुके थी तो उनमें एहम भाग में नहीं था मैं मेरा परिवार भाग में नहीं था मैंने बहुत सारे संतों को देखा है, संत कभी अपनी पारवारी के लाइफ इस्टाल के बारे में कभी बात ही नहीं करते है, जो बात करेंगे वो किसी दूसरे ने की है, और जो दूसरे ने की है वो उसने अपने हिसाब से की है, उसको उसी के हिसाब से देखें, भगवान मेरे कपला ऐसा, मेरी चाल ऐसी, मेरा नाम ऐसा, मेरा रंग ऐसा, मेरा रूप ऐसा, या मैं ये खाता हूँ, या ये पीता हूँ, या मेरा पिछले का ये है, या मेरा आगे का ये है, या मेरा परिवार ये है, या ये बात, और कभी उन्होंने हमेंसा प्रजेंट पर रहने की सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगर वह भविस्थे बताने वाले होते तो बहुत परे बता जाते कि अमरीका में जगे जो अमरीका के नाम से खाली पड़ी विए जा कर लो हाँ तुम्हारा कल्यान हो जाएगा या आने वाले समय में हमारे देश में ऐसी मद्दी और बेरुजगारी आएगी और ऐसे लोग आएंगे तो वो सब पहले से बता जाते तो कुछ ऐसे भविस्य वक्ता नहीं थे वो प्रजेंट को बताने वाले थे मगर उनकी टेक्निक इतनी जवज़स थी कि प्रजेंट से आ आप पास्ट कर फ्यूचर का दोनों का एनलेसिस कर सकते हैं अगर विपस्ना करें तो धन्यवाद है टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी हैं आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप य जहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते है उसका printer material भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका audio change कर सकते हैं उसका video ले सकते हैं आप जैसे भी चाहें team 22 की किसी भी video का या सारी video का इस्तमाल कर सकते हैं ये हमेशा copyright free थी और हमेशा copyright free रहेंगे हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुँचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा share करके या इसको आगे भीज कर या इसका लिंक भीज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट करकर या इसको लोड करकर या डाउनलोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को गिफ्ट करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुँचाएं धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान धम को देना सभी देने में यानि जितना भी हम किसी को देते हैं दान देते हैं उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहिक बने धम आपको खुब लाब लाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे यह दोनों इंटरचेंज है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद सरेन गच्छामू संगं सरेन गच्छामू संगं सरेन गच्छामू तूतियं पी बुद्धं सर्णं गच्छाम। तूतियं पी बुद्धं सर्णं गच्छाम। तूतियं पी बुद्धं सर्णं गच्छाम। तूतियं पी बुद्धं गच्छाम।